Class 9th chapter 13, हम बीमार क्यों होते हैं, why do we fall ill. इसके अंतर्गत अब हम चर्चा करेंगे लघुकालिक अर्थात तीव्र रोग और दीर्घकालिक या लंबे समय वाले रोग। साथ ही बात करेंगे स्वास्थ्य अर्थात health क्या है और अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यक स्थितियां क्या है, इस पर हम चर्चा करते हैं। लघुकालिक, जिसे हम तीव्र रोग भी कहते हैं, जो अधिकांशतः एक आध सप्ताह में ठीक हो जाते हैं, जैसा कि हम जानते हैं सर्दी जुकाम, तो इनका हमारे स्वास्थ्य पर कोई विशेष कुप्रभाव नहीं पड़ता है। जैसे अगर खांसी जुकाम है या सर्दी जुकाम है, बुखार है, तो इनके कारण हमारा शरीर में लंबे समय के लिए कोई कुप्रभाव नहीं पड़ता है। और अगर हम बात करें खांसी जुकाम की, तो खांसी जुकाम के कारण हमारा वज़न भी कम नहीं होता, हमारी सांस भी नहीं फूलती और हम सदैव थकान का अनुभव भी नहीं करते। तो ऐसे रोग जिनकी अवधि कम होती है उन्हें लघुकालिक या तीव्र रोग कहते हैं, क्योंकि बहुत कम अवधि के लिए वो आ, रोग होते हैं। जैसे सर्दी जुकाम है, बुखार है, खांसी है, तो ये हमारे लघुकालिक रोग हैं। लेकिन यदि हम दीर्घकालिक रोग जैसे आ, फेफड़ों की टीबी, उससे संक्रमित हो जाएं तो कई वर्षों तक बीमार रहने के कारण हमारा वजन भी कम हो सकता है और हम थकान महसूस भी करते हैं। एक ये रोग आपने दीर्घकालिक रोग के अंदर ही ले सकते हैं, इसको बोलते हैं हाथी पाँव। तो ये हाथी पाँव है, कैंसर है, टीबी है, एड्स है, ये रोग दीर्घकालिक है, इनकी अवधि लंबी या यूँ कहें जीवन पर्यंत भी हो सकती है। तो ये दीर्घकालिक रोग है। और जो दीर्घकालिक रोग होते हैं वो तीव्र रोग की अपेक्षा लोगों के स्वास्थ्य पर लंबे समय तक विपरीत प्रभाव बनाए रखते हैं। हो सकता है इसमें कोई तात्कालिक प्रभाव आए, लेकिन वो लंबे समय तक नहीं होता। तात्कालिक विपरीत प्रभाव हो सकता है लघुकालिक रोग में, पर लंबे समय तक नहीं होता। लेकिन दीर्घकालिक रोग में क्या होता है, तीव्र रोग की अपेक्षा स्वास्थ्य पर लंबे समय तक विपरीत प्रभाव रहता है। तो ध्यान रखिएगा कि जो लघुकालिक रोग हैं या तीव्र रोग हैं वे अल्प अवधि के होते हैं, सप्ताह भर में वो ठीक हो जाते हैं और इनसे कोई विपरीत प्रभाव लंबे समय तक शरीर पर इनका कोई विपरीत प्रभाव नहीं रहता है। लेकिन अगर ऐसे रोग हैं जिनकी अवधि लंबी या जीवन पर्यंत होती है तो वो रोग तीव्र रोग की अपेक्षा लंबे समय तक विपरीत प्रभाव डाले रखते हैं और ये लंबी अवधि के रोग होते हैं, सप्ताह, दो सप्ताह, तीन सप्ताह में ठीक नहीं होते हैं। तो ये दीर्घकालिक रोग होते हैं। तो ये आप एक महत्वपूर्ण रूप से इनका अंतर भी हम समझ सकते हैं दोनों का। और अब हम बात करेंगे कि स्वास्थ्य क्या है, health क्या है। एक्चुअली रोग और स्वास्थ्य में डिफरेंस है। डिफरेंस ये है कि स्वास्थ्य जो होता है वो व्यक्ति की शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक जीवन की एक समग्र समन्वित अवस्था है। मतलब स्वास्थ्य के अंदर उसके शारीरिक कारण भी होते हैं, मानसिक कारण भी होते हैं और सामाजिक जीवन के जो पहलू हैं वो भी होते हैं। तो रोग के शारीरिक कारण होते हैं, लेकिन स्वास्थ्य जो है उनको मानसिक और सामाजिक स्थितियां भी प्रभावित करती है। तो अच्छे स्वास्थ्य की जो आवश्यक स्थितियां उसमें यह है कि व्यक्ति रोग मुक्त होना चाहिए, मतलब शारीरिक रूप से देखिए आप, ये शारीरिक जो उसकी पीड़ा है जिसको हम कह रहे हैं रोग, तो वो उससे मुक्त होना चाहिए। दूसरा ये है कि व्यक्ति को मानसिक तनाव से मुक्त होना चाहिए। ये मानसिक जो उसका जीवन है वो भी क्या होना चाहिए, तनाव मुक्त होना चाहिए, वो रिलैक्स होना चाहिए। और साथ ही ऐसा का ऐसा बिल्कुल सामाजिक जीवन में भी है कि सामाजिक जीवन उसका क्या होना चाहिए, सहज होना चाहिए, तनाव रहित और सुकूनदायक होना चाहिए, तभी वो अच्छे तरीके से स्वस्थ कोई व्यक्ति रह सकता है। तो कहने का तात्पर्य यह है कि व्यक्ति के स्वस्थ रहने के लिए उसकी शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक जीवन जो है वो उसका एक उसका उसका समन्वय उसके जीवन में होना बहुत आवश्यक होगा। और किसी का स्वास्थ्य जो होता है वो उसके भौतिक पर्यावरण और आर्थिक अवस्था पर भी निर्भर करता है कि उसके आसपास का जो परिवेश या पर्यावरण है वो कैसा है। और साथ ही वो जो व्यक्ति है वो अपने जो जो स्वास्थ्य है उसके लिए वो कितना कितने आर्थिक प्रयास कर सकने में भी सक्षम है। जैसे अगर वो जैसे कुपोषण के शिकार व्यक्ति को पोषण के लिए उसकी आर्थिक स्थिति का, अच्छे पोषण के लिए आर्थिक स्थिति का भी अच्छा होना ज़रूरी है। तो ये हमारे जो लघुकालिक रोग, दीर्घकालिक रोग और स्वास्थ्य और अच्छे स्वास्थ्य की आवश्यक स्थितियां हैं। धन्यवाद।